हेलो फ्रेंड्स, मैं उन्नति आपका एक बार फिर से Nikhil Classes में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने अभी इसके पहले कई वीडियोस इंग्लिश के देखे होंगे जो कि हमने आपको क्लास टेंथ के वीडियोस दिए थे। इस बार हम आपको Class 12th के, वो भी Central Idea के वीडियोस देने जा रहे हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा Important है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Central Idea से आठ नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। एक Central Idea पूछेगा तो आपको वो Central Idea मस्ट है करना, और अगर आपने वो Central Idea अटेंड कर लिया तो आप, आपको पूरे पूरे आठ मार्क्स मिल जाएँगे। इसलिए फ्रेंड्स, आप लोग इस Central Idea को बहुत ध्यान से देखिए क्योंकि ये आपके लिए बहुत Important है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए Class 12 के चैप्टर फर्स्ट, फर्स्ट पोयम के कैरेक्टर ऑफ हैप्पी लाइफ जो है उसका हम आप लोगों को Central Idea बताएँगे, जो कि सर हेनरी वॉटन द्वारा लिखा गया है। फ्रेंड्स, इस Central Idea में है क्या, पहले हम आप लोगों को ये बता दें। ये चैप्टर एक ऐसे मतलब ऐसे मनुष्य पर आधारित है जो कि बहुत ज्यादा ऑनेस्ट है, जो कि जन्म से ही ऑनेस्ट है, और उसकी ऑनेस्टी के बारे में और उसकी पूरी लाइफ के बारे में इस चैप्टर में आप लोगों को बताया गया है, जैसा कि आप लोगों ने अपने क्लासेस में पढ़ा होगा इस चैप्टर के बारे में। तो फ्रेंड्स, आज हम इसका आपको Central Idea बताएँगे कि Central Idea लिखा कैसे जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं अपने Central Idea पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये बहुत साल पूछा गया है, इसलिए आप लोगों के लिए Central Idea मस्ट है और इसको प्लीज एंड तक देखिएगा आप लोग, क्योंकि इस एक Central Idea, इस एक वीडियो में हम आप लोगों को दो Central Idea बताएँगे जो कि दो अलग-अलग चैप्टर्स का है। तो हम चलते हैं अपने फर्स्ट चैप्टर पर, जो कि है character of a happy life. A happy man is honest. एक खुश व्यक्ति हमेशा ईमानदार होता है। He does not waste his time. वह अपने समय को व्यर्थ नहीं करता है। He is not after money. वह पैसों के पीछे भी नहीं भागता है। He is satisfied with what he has. वह उसी में संतुष्ट रहता है जो कि उसके पास है। He fears God. वह ईश्वर से डरता है। Truth is the guide of his life. सच्चाई ही उसके जीवन का मार्गदर्शन है। He does not harm others. वह दूसरों को दुखी भी नहीं करता है। He does not care for health. वह अपने स्वास्थ्य की चिंता भी नहीं करता है। For him joy and sorrows are alike.
उसके लिए खुशी और दुख दोनों एक समान है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि हमारे जीवन में सुख और दुख आते जाते रहते हैं, उसी प्रकार एक सुखी व्यक्ति के जीवन में अगर सुख आता है तब भी वह वैसे ही रिएक्ट करता है जैसे कि वह दुख में करता है। इसका मतलब ये है कि सुख व दुख का दोनों का पलड़ा एक समान रहता है एक सुखी व्यक्ति के जीवन में। He has full of control over his desires. वह अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखता है। He is not subject to the will of other people. वह दू, दू, वह दूसरे व्यक्तियों के इच्छाओं पर निर्भर नहीं करता है और वह दूसरे दूसरों की इच्छाओं का दान भी नहीं करता है। इसका अर्थ ये है कि वह जैसे हम लोग करते हैं कि दूसरों दूसरे व्यक्ति कुछ इच्छा करते हैं और हम उसे पूरा करने की कोशिश करते हैं, परंतु एक सुखी व्यक्ति जो होता है वह अपनी खुद की चिंता भी नहीं करता और दूसरों की दूसरों की गुलामी भी नहीं करता है। He does not he does what he thinks proper. वह उसी कार्य को करता है जिसे वह उचित समझता है। फ्रेंड्स, इस पोयम का होल समरी ये है कि एक सुखी व्यक्ति बहुत ईमानदार होता है, वह अपनी इच्छाओं का भी दास नहीं होता तथा अपने साथ साथ दूसरे की इच्छाओं का भी दास नहीं होता है। वह अपने ऊपर स्वयं नियंत्रण रखता है और उसके जीवन के मार्गदर्शक भी उसकी खुद की सच्चाई होती है। तो फ्रेंड्स, ये पोयम सर हेनरी वॉटन द्वारा लिखा गया है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसी के साथ हम इसी वीडियो में आपको एक सेकंड चैप्टर का भी Central Idea बताने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने दूसरे Central Idea पर, जो कि हमारा सेकंड चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम है the true beauty और इसे लिखा किसने है? थॉमस थॉमस कारेव ने। तो फ्रेंड्स, ये Central Idea भी आप लोगों के लिए बहुत Important है क्योंकि ये लगातार नौ साल पूछा गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मोस्ट Important लिखा है और ये 2019 में भी पूछा गया था, अभी हाल फिलहाल में कुछ साल पहले भी ये पूछा गया था और इससे पहले भी बहुत साल पूछा है, लगातार पूछा है। और ये Central Idea आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा Important है, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कि ये वीडियो आपको लगी कैसी। तो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं अपने Central Idea पर। The poet praises beauty of character. हमारा जो कवि है the true beauty का, वह चरित्र के सौंदर्य की प्रशंसा करता है। फ्रेंड्स, ये चैप्टर सुंदरता पर आधारित है जो कि हमारे स्पिरिचुअल ब्यूटी पर आधारित है।
क्योंकि इसमें, इस चैप्टर में फिजिकल ब्यूटी और स्पिरिचुअल ब्यूटी दोनों ब्यूटीज का कॉम्बिनेशन दिया है, लेकिन इस चैप्टर में स्पिरिचुअल ब्यूटी को ज़्यादा मान्यता दी गई है क्योंकि स्पिरिचुअल ब्यूटी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, ज़्यादा सुंदर मानी जाती है। और फिजिकल ब्यूटी क्या है, वो एक बार आती है फिर धीरे धीरे समय के साथ नष्ट भी हो जाती है, लेकिन स्पिरिचुअल ब्यूटी लाइफ टाइम हमारे साथ रहती है। इट इज ट्रू ब्यूटी, और यही जो हमारी स्पिरिचुअल ब्यूटी है वही ट्रू ब्यूटी है। It consist in love and loyalty. सच्चा सौंदर्य प्रेम और निष्ठा में निहित है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, जो सच्चा सौंदर्य होता है वह प्रेम में और निष्ठा भाव में ही निहित रहता है। It has nothing to do with physical charms. वह शारीरिक सौंदर्य से कोई संबंध नहीं रखता है, क्योंकि शारीरिक सौंदर्य एक बार आता है फिर समय के साथ ही नष्ट हो जाता है। Physical beauty becomes less as time passes. जो हमारा शारीरिक सौंदर्य होता है वह समय गुजरने के साथ साथ कम होता जाता है। Love made on the basis of physical beauty is short lived. और यही सौंदर्य जो कि हमारे शारीरिक सौंदर्य पर आधारित है, उस, उस सौंदर्य पर आधारित प्रेम अल्पकालिक होता है। मतलब कि जो हमारी फिजिकल ब्यूटी है उस पे आधारित प्रेम बहुत ही क्षणिक होता है, बहुत कम समय के लिए होता है, वह ज्यादा देर तक नहीं टिकता है। लेकिन जो हमारी स्पिरिचुअल ब्यूटी है, होती है वो बहुत समय तक टिकता है। इसका मतलब ये है कि फिजिकल ब्यूटी समय के साथ साथ बहुत क्षीण होता जाता है और स्पिरिचुअल ब्यूटी लाइफ टाइम चलती रहती है, वो कभी भी नष्ट नहीं होती है। अर्थात हमारी मृत्यु के पश्चात भी हमारी स्पिरिचुअल ब्यूटी बनी रहती है। On the other hand, love based on purity of character and sincerity is a everlasting. और इसके विपरीत ही चरित्र की पवित्रता और निष्ठा पर आधारित प्रेम स्थायी होता है। इसका अर्थ ये है कि हमारे चरित्र की जो पवित्रता है और निष्ठा है उस पर आधारित प्रेम बहुत स्थायी होता है। अब मैंने आप लोगों को बताया कि फिजिकल जो ब्यूटी होती है वो शॉर्ट लिव्ड होती है। इसी के साथ साथ जो हमारे कैरेक्टर बेस्ड ब्यूटी होती है वह एवरलास्टिंग होती है, यानी निरंतर रहती है, वह कभी भी नष्ट नहीं होती है। The essential things for true beauty are gentle thoughts, calm desires and firm mindedness. इसका अर्थ ये है कि सच्ची सुंदरता के लिए अच्छे विचार, शांत भावनाएं एवं दृढ़ता की आवश्यकता है।
फ्रेंड्स, जो हमारी सच्ची सुंदरता होती है उसके लिए अगर हमारे विचार अच्छे न हो और हम, हमारी भावनाएँ शांत भी न हो और हमारे अंदर एक दृढ़ता न हो तो हमारी सुंदरता किसी काम की नहीं है। क्योंकि एक सच्चे सुंदर व्यक्ति बनने के लिए हमें अपने अंदर अच्छे विचार, शांत भावनाएँ और दृढ़ता रखना आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, इस इस चैप्टर का होल समरी ये था कि हमारे अंदर जो ब्यूटी होती है, हमारी जो स्पिरिचुअल ब्यूटी होती है, वो ज़्यादा मस्ट है, लेकिन जो हमारी फ़िज़िकल ब्यूटी है, वह बहुत शॉर्ट लिव्ड होती है मतलब बहुत कम समय के लिए होती है और यह समय के साथ ही नष्ट हो जाती है, जो कि इसके विपरीत हमारी स्पिरिचुअल ब्यूटी है, हमारी आध्यात्मिक सुंदरता है, वह सुंदरता लाइफ टाइम रहती है और हमारी मृत्यु के पश्चात भी वह खत्म नहीं होती है, क्योंकि हमारी मृत्यु के पश्चात हमारे आत, हमारा शरीर मर जाता है, लेकिन हमारी आत्मा जीवित रहती है। इतना आप लोगों को पता ही होगा। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि हमारी आत्मा जीवित रहती है, इसका अर्थ ये है कि हम अगर जीवित रहते हुए अगर हम अच्छे कर्म करेंगे तो लोग हमें अच्छी तरह याद करेंगे, और अगर हम बुरे कर्म करके जाएँगे तो लोग हमें ऑब्वियसली गाली ही देंगे। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स लेकिन आप लोगों को वो व्यक्ति याद ज़रूर करेंगे, चाहे आप चाहे आप लोगों के बुरे कर्मों के लिए याद करें या फिर आप लोगों के अच्छे कर्मों के लिए याद करें, लेकिन याद ज़रूर करेंगे आप लोगों को। तो फ्रेंड्स ये चैप्टर थॉमस कार्यो के द्वारा लिखी गई थी और फ्रेंड्स आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप लोग हमें ज़रूर बताएँ। और अगर आप लोगों को इस पर आधारित कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप लोग कमेंट करके हमसे क्वेश्चन ज़रूर पूछें। फ्रेंड्स <clears throat> हम अब आप लोगों आप लोगों को बाय बोलते हैं, क्योंकि अब चलते हैं, आप लोगों को जल्द ही एक नया भी वीडियो देंगे, जो कि अभी आप लोगों के लिए और इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट वीडियो देंगे। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे आप लोगों को और भी अच्छे अच्छे वीडियोस मिल सके। और फ्रेंड्स, आप लोगों के बोर्ड एग्जाम्स बहुत पास हैं, इसलिए आप लोग ज़्यादा मेहनत कीजिए, बहुत मेहनत कीजिए और वीडियोस हमारे सारे वीडियोस देखिए, क्योंकि हमारे वीडियोस आप लोगों के लिए बहुत Important है। और हमारे चैनल Nikhil Classes पर आपको सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस दिए जाते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल पर ज़रूर पढ़िए और आप लोगों के बोर्ड एग्जाम्स के लिए ऑल the best. Bye.